हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे सभी पूर्व सैनिकों के लिए, केंद्रीय कर्मचारियों के लिए और पेंशनर्स के लिए दोस्तों आज के तीन से चार इंपॉर्टेंट अपडेट। दोस्तों सबसे पहला दोस्तों अपडेट होगा इक्वल एमएसपी को लेकर। और आप जानते हैं दोस्तों कि इक्वल एमएसपी पर कल जो है सुनवाई है और पिछले कई टाइम से दोस्तों इक्वल एमएसपी का जो केस जो है उसके ऊपर नई तारीख मिलती जा रही है। और, और इससे ज़्यादा जो सबसे बड़ी बात यह है कि पिछले कई जो हियरिंग्स हुई हैं उसमें जो है बेंच भी जो है, जो जज की बेंच है जो है वो भी चेंज हुई है और इसकी वजह से दोस्तों <clears throat> कहीं ना कहीं डिले हो रहा है और एक बार फिर से स्टार्टिंग से केस की शुरुआत हो रही है या केस में जो है दोबारा से वो चीज़ें जानने की कोशिश की जा रही है। और अभी दोस्तों जो सूत्रों के हवाले से पता चला है कि कल की जो सुनवाई है उसमें भी जो है कोई थोड़ा सा बेंच में चेंज हुआ है। और आप जानते हैं दोस्तों कि बेंच में चेंज होने का मतलब ये है कि जो JCOS जवानों की जो सुनवाई वो एक बार फिर से शुरू हो जाती है। और उसका सबसे बड़ा जो नेगेटिव एस्पेक्ट यही है कि टाइम जो है, क्योंकि इक्वल एमएसपी के लिए JCOS ORS काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हैं और कहीं ना कहीं यहाँ से दो तीन महीने पहले केस बिल्कुल बिल्कुल फाइनल हियरिंग पे पहुँच चुका था और सिर्फ फैसले का इंतज़ार था। लेकिन अब जो है वापस हियरिंग वाले मोड में है, अब वापस से जो है डॉक्यूमेंट्स चेक किए जाएँगे, सब कुछ किया जाएगा, क्योंकि माननीय नए जजों की बेंच होगी तो वो पूरा का पूरा देखेंगे, क्योंकि इसमें जो है न्याय देना है तो हर पहलू को देखा जाता है। तो एक बार फिर से दोस्तों अपडेट आ रहा है जहाँ पे जो <clears throat> जजों की बेंच है वो चेंज कर दी गई है, वो बदल दी गई है। और अब जो है कल क्लैरिटी होगी कि दोस्तों सुनवाई में क्या होता है। बात करते हैं दोस्तों दूसरे अपडेट की, जहाँ पे O R O P three, आप जानते हैं दोस्तों कि O R O P three का मुद्दा जो है इस टाइम पे काफ़ी चर्चा में है। और पूर्व सैनिकों के लिए अच्छी खबर है कि रक्षा मंत्रालय में भी चर्चा शुरू हो चुकी है और कहीं ना कहीं इस पे रक्षा मंत्रालय की तरफ से भी स्वीकृति मिल चुकी है, वित्त मंत्रालय में भी इसका डिस्कशन हुआ है। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि एक जुलाई से प्रभावी है तो अब पेंशन में Revision होना तय है। इसीलिए दोस्तों एक प्रधानमंत्री जी को एक ज्ञापन भी सौंपा गया है जहाँ पे O R O P three के इतने लोगों को जो है जब बेनिफिट मिल रहा है, हालांकि O R O P three जो है O R O P two का जो, जो विसंगतियाँ हैं वो उसमें कंटिन्यू है, लेकिन जिन लोगों को जो है इससे वंचित रखा गया है, जैसे कि पी एम आर हो गए, एक्स ग्रुप हो गए, उनको जो है इसमें शामिल करने के लिए जो है एक ज्ञापन सौंपा गया है, एक रिक्वेस्ट भेजी गई है कि O R O P three का जो बेनिफिट इन लोगों को मिले। अदरवाइज़ दोस्तों जो जो O R O P two के जो भी विसंगतियाँ हैं उसके लिए अलग से आप जानते हैं कि जंतर मंतर पर धरना चल रहा है और उस पर अभी काम चल रहा है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट अपडेट की, और ये दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये है दोस्तों आपका <clears throat> जो फिक्स्ड मेडिकल अलाउंस है। दोस्तों फिक्स्ड मेडिकल अलाउंस को लेकर एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है। जिन लोगों ने ना तो ई सी एच एस की सुविधा ले रहे हैं और ना ही फिक्स्ड मेडिकल अलाउंस की सुविधा ले रहे हैं, तो दोस्तों फिक्स्ड मेडिकल अलाउंस आपको हर महीने एक हज़ार मिलता है, जिस पे भी दोस्तों अलग-अलग चर्चाएं चल रही हैं। बट सबसे पहली बात यह कि बहुत सारे लोग जो कि जिनको नहीं पता था उनका फिक्स्ड मेडिकल अलाउंस शुरू हुआ है। उन्होंने लेटर के माध्यम से कि उनको जो है फिक्स्ड मेडिकल अलाउंस जो है पिछले कई सालों से वो फिक्स्ड मेडिकल अलाउंस नहीं ले रहे थे, तो उनका फिक्स्ड मेडिकल अलाउंस शुरू हुआ है और ये एक हज़ार है दोस्तों। ऑलरेडी जो है एक हज़ार को तीन हज़ार बढ़ाने की काफ़ी टाइम से बात चल रही है, उसके लिए डेटा भी इकट्ठा किया जा रहा है। लेकिन जो आपका फिक्स्ड मेडिकल अलाउंस है, क्योंकि आपको ई सी एच एस की सुविधा नहीं है या आपके आस जो रीजन में आपकी डिस्ट्रिक्ट में अगर ई सी एच एस के पॉलीक्लिनिक नहीं है, तो दोस्तों आप एफ एम ए का लाभ ज़रूर लें। उसमें बस एक ही नेगेटिव पॉइंट है, अगर अभी तक आपने नहीं लिया तो ये आपकी गलती थी। इसमें आपको दोस्तों सरकार की तरफ से कोई एरियर नहीं मिलने वाला है। जिस दिन से आपका ये लागू होता है, आप FMA आपको उस दिन से ही मिलेगा। उसके पीछे का जो रिकॉर्ड है, उससे पीछे जो भी डेटा हुआ उसके कोई आपको मतलब नहीं रहेगा, उससे नहीं मिलेगा। तो <clears throat> better ये है कि जो आपको मिल रहा है वो ले। अदरवाइज़ दोस्तों आप अगर तो मैंडेटरी है ई सी एच एस दो हज़ार तीन के बाद से, तो कई लोगों के पास है, लेकिन हम बात कर रहे हैं कुछ ऐसे लोग जिन्होंने अभी तक FMA की सुविधा नहीं ली। तो दोस्तों एटलीस्ट आज से आपका जो अगर आप डालते हैं तो आज से आपका हज़ार रुपये शुरू हो जाएगा। FMA का एरियर नहीं मिलता क्योंकि वो एक आपका अलग से कंपोनेंट है और आपको उसके लिए खुद अप्लाई करना पड़ता है। तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है और जिन लोगों ने अप्लाई नहीं किया वो एक बार कर सकते हैं। और जो तीन हज़ार वाला जो है, क्योंकि अभी बहुत सारे जो है रिकमेंडेशन दी गई है कि जो आज की में जो मेडिकल फैसिलिटी, क्योंकि हज़ार रुपये जो है ये बहुत पुराना सेटअप किया गया है, आज की डेट में हज़ार रुपये से कुछ नहीं होने वाला। इसी वजह से जो है ये लेटर लिखा गया है कि हज़ार रुपये को तीन हज़ार रुपये बढ़ाया जाए और तीन हज़ार रुपये तक किया जाए। और ये जो है काफ़ी टाइम हो गया है, इसके ऊपर सरकार की कहीं ना कहीं से सहमति भी है और डेटा मंगाया जा रहा है कि कितने ऐसे लोग हैं जो लोग ई सी एच एस की फैसिलिटी नहीं ले रहे क्योंकि उनके एरिया में जो है ई सी एच एस के पॉलीक्लिनिक नहीं है और उसके बेस पे दोस्तों उनको जो है उनकी लिस्ट के बेसिस पे फाइनेंस डिपार्टमेंट में चेक किया जाएगा कि कितना इसका फाइनेंस पे जो है इसके ऊपर असर पड़ने वाला है और उसका बेनिफिट मिलेगा। दोस्तों अच्छी खबर है, FMA के लिए ज़रूर अप्लाई करें और कल को अगर तीन हज़ार पाँच हज़ार जो भी होता है उसका भी आपको बेनिफिट मिलेगा। कुछ नहीं लेने से अच्छा तो है कि कम से कम एटलीस्ट आपके पास हर महीने जो है आपको हज़ार रुपये मिल रहा है और अगर तीन हज़ार होता है तो दोस्तों साल का छत्तीस हज़ार रुपये हो जाता है। उसके लिए चल रहा है मामला, कई जो है संगठन ऐसे हैं जिनका कि मेन न्यूज़ चैनल में नहीं आता है, लेकिन वो कोशिश कर रहे हैं कि ये पूर्व सैनिकों को उनको जो है पेंशनर्स को उनको FMA को बढ़ाकर उनको जो है दिया जाए। दोस्तों ये थे आज के इंपॉर्टेंट अपडेट सभी पूर्व सैनिकों के लिए, केंद्रीय कर्मचारियों के लिए। अगर वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.